हाई फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने ही चैनल प्लेयर्स रिकॉर्ड पे। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं जो अगला टी ट्वेंटी का मैच आज खेला जाएगा जबलपुर टी ट्वेंटी प्रीमियर लीग का। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको दोनों ही टीमों के पूरी इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा बैटिंग ऑर्डर के साथ। दोस्तों आरएससी और एसआरसी के कौन से प्लेयर दोस्तों आज आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए दिखेंगे, कौन से प्लेयर फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि कौन से बॉलर आपको कंप्लीट चार ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, एक बार इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना दोस्तों, और मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक से स्टार्ट करना। फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लें। इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों इसको भी एक बार सेलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूँगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको ज़रा भी हेल्प मिलता है तो एक बार इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों हमें सपोर्ट ज़रूर करना। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। दोस्तों यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हो जाएगा। इस ग्रुप में ज्वाइन करना जरूरी दोस्तों, क्योंकि आफ्टर टॉस आपको फाइनल टीम यहीं पर मिलता है अगर कोई भी चेंजेस होगा तो, इसलिए एक बार ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो के नीचे मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहाँ आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट पे लिंक आपको पिन कर दिया है, आप क्लिक करके इजी ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए अब इन्फॉर्मेशन की ओर आगे बढ़ेंगे दोस्तों। ये जो मैच रहने वाला है, वेन्यू की बात करेंगे तो यहाँ पे रानीताल स्टेडियम जबलपुर में ये मुकाबला होगा। और यहाँ का पिच कंडीशन की बात किया जाए, जिस प्रकार मैचेस अभी तक हुआ है, सौ रन के आसपास एक एवरेज स्कोर देखने को आपको मिल जाएंगे। और यहाँ का पिच रिपोर्ट दोस्तों बहुत ही बढ़िया है दोस्तों, खास करके अगर बॉलर्स के लिए देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया पिच है, मतलब आपको लो स्कोर देखने को मिलेगा इस ग्राउंड पर जिस प्रकार मैचेस अभी तक खेला गया है दोस्तों देख सकते हैं। देखो मजबूत टीम जब भी रहा है यहाँ पे तो डेढ़ सौ दो सौ के आसपास भी स्कोर देखने को मिला है। ऐसा बात नहीं है कि दोस्तों यहाँ पे स्कोर नहीं बनते हैं, अच्छा स्कोर भी बनता है। जब मजबूत टीम, थोड़ा मजबूत टीम रहता है तो यहाँ पे अच्छा स्कोर भी देखने को मिला है। बाकी अगर आप देखेंगे तो सत्तर अस्सी सौ रन के आसपास एक एवरेज स्कोर देखने को मिला। जैसे कि सबसे पहले बात करते हैं एसआरसी की टीम के बारे में, यानी श्री राम क्लब की टीम के बारे में। चलिए इनका रिकॉर्ड्स अगर आप देखोगे, पहला मुकाबला में पहले बल्लेबाजी करते हुए 72 का टारगेट दिया था, जो कि एसडीएफ की टीम ने इस रन को मात्र पांच ओवर चार गेंदों पे चेस कर लिया।
वहीं अगर आप सेकंड मैच में अगर आप देखेंगे तो एम एच सी की टीम ने 202 का टारगेट दिया था, जो कि एस आर सी की टीम इस रन को मात्र 27 रन तक ही चेस कर पाया था। देख सकते हैं दो मैचेस खेला और दोनों मैच यहाँ पे लॉस करते हुए आए दोस्तों। बहुत कमजोर टीम है एस आर सी की टीम। लेकिन वही अगर आप देखते हैं आर एस सी का टीम का रिकॉर्ड, तो दोस्तों यहाँ पे जे आर सी के खिलाफ जो मैच हुआ था 68 का टारगेट इनको मिला था, लेकिन आर एस सी के टीम जो है इस रन को चेस कर लिए थे, देख सकते हैं, और पहला मुकाबला में एस आर सी के टीम विन करते हुए आए हैं। चलिए बैटिंग ऑर्डर पे फोकस करते हैं। कमलेश श्याम टीम का आपको दोस्तों ओपन करते हुए दिख जाएंगे। पहले मैच के अंदर 32 रन स्कोर करा है, फिर फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए 0 रन बनाए दोस्तों, लेकिन 4 ओवर का बॉलिंग करा था, कोई विकेट यहाँ पे निकाल नहीं पाए हैं। तो इसके साथ यहाँ पे आविष्कार परिहार ओपन करने के लिए आते, एक ही मैचेस भले ही खेला हो लेकिन 2 रन इन्होंने बनाया हुआ है। बाकी यहाँ पे सार्थक जैन का रिकॉर्ड फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर 4 रन स्कोर कराया, 2 ओवर का बॉलिंग किया था, कोई विकेट नहीं मिला। फिर दोस्तों ओपन करते हुए 0 रन, लेकिन 3 ओवर का गेंदबाजी में 1 विकेट निकाला हुआ है। दो मैच के अंदर टोटल 4 रन बना के 1 विकेट यहाँ पे निकाले है दोस्तों। तो बैटिंग बॉलिंग दोनों करते आपको दिख जाएंगे। बाकी ओम रॉय का रिकॉर्ड दोस्तों, ये 0 रन बनाया, कोई विकेट नहीं मिला, पहले रन रन नहीं बना पाए थे दोस्तों, खाता भी नहीं खोल पाए थे, कोई रन नहीं बना पाए थे। लेकिन दूसरे मैच के अंदर ओपन करते हुए 6 रन स्कोर करा है। हालांकि फॉर्म उतना बेटर इनका है नहीं, लेकिन टीम के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है। बाकी विजय का रिकॉर्ड देखेंगे दोस्तों तो पहले मैच के अंदर 2 रन, फिर यहाँ पे 0 रन स्कोर करा है। इनका रिकॉर्ड उतना बेहतर है नहीं, 2 मैच के अंदर 2 रन स्कोर करा है। राहुल पटेल का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर 0 रन, फिर 2 रन बना के 1 विकेट निकाला है। 2 मैच के अंदर टोटल 2 रन बना के 4 विकेट निकाला हुआ है। अक्षय कुमार पहले मैच के अंदर दोस्तों 19 रन स्कोर करा है, 1 विकेट निकाला है। फिर यहाँ पे 12 रन बनाए दोस्तों, 2 मैच के अंदर टोटल 31 रन बना के 1 विकेट निकाला हुआ इन्होंने। बाकी यहाँ पे शक्ति सोनी का रिकॉर्ड दोस्तों ये पहले मैच के अंदर देखेंगे तो यहाँ पे 9 रन स्कोर कराया, कोई विकेट नहीं मिला है दोस्तों। तो एक ओवर का गेंदबाजी किया था, फिर 1 रन बनाए थे, इसमें भी कोई विकेट नहीं मिला। 2 मैच के अंदर 10 रन इन्होंने बनाया हुआ है। अमन पटेल का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप रहा है, फिर 1 विकेट निकाला हुआ है। 2 मैच के अंदर टोटल 1 विकेट निकाला है दोस्तों। यहाँ पे शुलाब का रिकॉर्ड दोस्तों पहले मैच के अंदर फ्लॉप, दूसरे मैच के अंदर ही फ्लॉप रहा है। पीयूष पटेल का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर बैटिंग बॉलिंग दोनों से फ्लॉप और दूसरे मैच के अंदर भी ये फ्लॉप रहा है। मुकेश एक विकेट निकाला हुआ। देखो स्टार्टिंग ओवर पे देखेंगे दोस्तों पीयूष पटेल और यहाँ पे कमलेश श्याम, ये दो गेंदबाज है दोस्तों आपको स्टार्टिंग ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। वहीं डेथ ओवर की बात करेंगे तो शक्ति सोनी और यहाँ पे कमलेश श्याम, ये दो प्लेयर आपको यहाँ पे डेथ ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। यानी कमलेश श्याम स्टार्टिंग के पावर प्ले के 2 ओवर बॉलिंग करेंगे और डेथ ओवर के 2 ओवर बॉलिंग करते आपको दिख जाएंगे। लेकिन बेंचेस में देखेंगे दोस्तों आविष्कार परिहर और यहाँ पे दोस्तों महेंद्र राजपूत और यहाँ पे विनोद और लास्ट प्लेयर है साहिल पटेल, ये 4 खिलाड़ी आपको दोस्तों बेंचेस में आज आपको नजर आएंगे। बाकी आरएससी का अगर आप बैटिंग ऑर्डर देखते हैं तो शुभम यादव ओपन करते हुए देखेंगे दोस्तों, ओपन करते हुए पहले मैच के अंदर 18 रन स्कोर करा है। बाकी गौरव पटेल ये ओपन करते हुए 10 रन स्कोर करा है। ये दोनों के दोनों ओपनर बैट्समैन है दोस्तों रॉयल स्टार क्लब की टीम की तरफ से। बाकी राहुल का रिकॉर्ड ये फर्स्ट राउंड पे खेल रहे हैं, 14 रन स्कोर करा है। ध्यान रखना टीम के आपको एक नंबर पे यानी फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए दिख जाएंगे। बाकी प्रवीण का रिकॉर्ड देखेंगे दोस्तों, सेकेंड राउंड पे खेलते हुए दो रन स्कोर कराए, दो ओवर का गेंदबाजी किए थे, लेकिन यहाँ पे भी कोई विकेट नहीं निकाल पाए हैं। राहुल शर्मा थर्ड राउंड पे खेलने के लिए आए थे दोस्तों, चार रन बनाए थे, लेकिन तीन ओवर का गेंदबाजी में उन्होंने पाँच विकेट अपने नाम करा था। बॉलिंग देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया करा है दोस्तों यहाँ पे रॉयल स्टार्स क्लब की टीम की तरफ से। बॉलिंग इनका देखोगे तो बहुत ही बढ़िया रहा था, इनको जरूर ट्राई करना है। आकाश प्रसार का रिकॉर्ड चार नंबर पे खेलने के लिए आए थे, दस रन स्कोर करा है। बाकी यहाँ पे शवेज अंसारी का रिकॉर्ड पाँच नंबर पे खेलने के लिए आए थे, सात रन स्कोर करा है और दो विकेट यहाँ पे निकाले हुए हैं। मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है, लेकिन बॉलिंग फिक्स करते हुए दिखेंगे आपको। आकाश तीन ओवर का गेंदबाजी में एक विकेट निकाला हुआ है दोस्तों। बाकी आशीष यादव दो ओवर का गेंदबाजी, तीन ओवर का गेंदबाजी में दो विकेट इन्होंने निकाले हैं। ये गेंदबाजी इनका भी बहुत ही बढ़िया रहा है दोस्तों। बाकी दीपक को ड्रॉप करेंगे। अनिल पासवान तीन ओवर का गेंदबाजी में ये फ्लॉप रहा है, आप देख सकते हैं विकेट्स नहीं निकाल पाए। तब देखो स्टार्टिंग ओवर पे देखेंगे दोस्तों यहाँ पे अनिल पासवान और यहाँ पे आकाश, ये दो गेंदबाज दोस्तों आपको स्टार्टिंग ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। वहीं डेथ ओवर में देखेंगे राहुल शर्मा और यहाँ पे दोस्तों सैवेज अंसारी, ये दो गेंदबाज आपको डेथ ओवर पे भी बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे, ठीक है। बाकी बेंचेस में देखेंगे दोस्तों अभिषेक, अमित यादव, प्रतीक, आयुष, यहाँ पे दोस्तों दिनेश और यहाँ पे सचिन सिंधे, ये चार पांच प्लेयर्स हैं जो कि आज आपको यहाँ पे बेंचेस में नजर आएंगे आरएससी के टीम की तरफ से। बाकी सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर लगभग आपको सेम देखने को मिलेगा, तो इसमें से आपको जो भी बेटर लग रहा है प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग प्लेयर्स को अपनी टीम के अंदर आप रख सकते हैं दोस्तों। हालांकि मैंने आपके लिए एक डेमो टीम तैयार किया हुआ है, तो टीम एक बार आप देख लो, आपको और ज़्यादा हेल्प मिलेगा। शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से। जी पटेल इसलिए भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों क्योंकि ये प्लेयर ओपन करते हुए आपको दिख जाएंगे, तो इनको अपने टीम के अंदर ट्राई करना है। लास्ट मैच के अंदर 18 रन इन्होंने स्कोर करा है दोस्तों। बाकी ओम राय का रिकॉर्ड देखेंगे तो सेकंड डाउन पे खेलते हुए इन्होंने जीरो रन बनाए दोस्तों, लेकिन ओपन करते हुए दूसरे मैच के अंदर छह रन। ये मतलब देखो ये भी टीम के टॉप ऑर्डर पे ही खेलते हैं, अगर आप चाहें तो दोनों विकेट कीपर को ट्राई कर सकते हो। लेकिन दोस्तों मैं फिलहाल जी पटेल को ट्राई कर रहा हूं, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूं कि ओ राय भी बेस्ट है। बैटिंग में दोस्तों मैंने तीन बैट्समैन को लिया हुआ है। एस यादव आरएससी के टीम की तरफ से देखेंगे तो एस यादव भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा आपके लिए दोस्तों। यहाँ पे शुभम यादव ओपन करने के लिए आए थे, अट्ठारह रन स्कोर करा है, तो ये आपके लिए अच्छा चॉइस रहेगा। बाकी राहुल को मैं ट्राई करूंगा, फर्स्ट राउंड पे खेलते हैं, चौदह रन उन्होंने स्कोर करा है दोस्तों। बाकी ए कुमार भी हाई इंपॉर्टेंट है एस एस आर सी की टीम की तरफ से। ए कुमार का भी रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, इस वजह से मैं इनको अपने टीम के अंदर लेने वाला हूं, अच्छा प्लेयर है। तो चलो यहाँ पे ट्राई करते हैं दोस्तों। यहाँ पे इन्होंने इकतीस रन बना के एक विकेट निकाला है, टीम का मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन, लेकिन बॉलिंग भी करते हैं, तो ये तीन खिलाड़ी बेस्ट रहेगा। ऑलराउंडर में दोस्तों मैंने चार ऑलराउंडर को लिया हुआ है, एस अंसारी, के श्याम और दोस्तों यहाँ पे एस जैन और यहाँ पे आर पटेल। ये जो चार प्लेयर है जो कि आपको बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करते हुए दिख जाएंगे, तो इन चारों को अपनी टीम के अंदर जरूर से जरूर ट्राई करना दोस्तों। बाकी बॉलिंग में मैंने तीन बॉलर को ले रखा है। आर शर्मा अपने स्पेल के दोस्तों कंप्लीट ओवर गेंदबाजी करेंगे। आरएससी की टीम की तरफ से आपको याद होगा दोस्तों बहुत ही बढ़िया इनका रिकॉर्ड था आर शर्मा का, और इस वजह से इनको मैं अपने टीम के अंदर ट्राई करने वाला हूँ, जो लास्ट मैच के अंदर पाँच विकेट अपने नाम करा था तीन ओवर का बॉलिंग में। बाकी टीम के तीन नंबर पर खेलने के लिए भी आते हैं तो कैप्टनसी के लिए भी अच्छा ऑप्शन रहेगा।
ए यादव को मैं ट्राई करूंगा दोस्तों, ये भी दो ओवर तीन ओवर का गेंदबाजी करा था लास्ट मैच के अंदर, दो विकेट निकाले थे और दोस्तों ये भी टीम के कंप्लीट ओवर गेंदबाजी करते हैं। अगर आप चाहें तो ए बर्दे को भी ट्राई कर सकते हो, ये भी कंप्लीट ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। कैप्टनसी के लिए आर शर्मा जैसे कि तीन नंबर पे खेल रहे हैं और दोस्तों यहाँ पे कंप्लीट ओवर गेंदबाजी कर रहे हैं, लास्ट मैच के अंदर हाईएस्ट विकेट टेकर बॉलर रहा था। बाकी एस जैन को भी मैं ट्राई करूंगा, ये भी अच्छे गेंदबाजी दोस्तों, इस वजह से मैं अपने टीम के अंदर ट्राई कर रहा हूँ। साथ ही साथ टीम के टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी भी करते हुए दिखेंगे। तो इस टीम को अभी आप लोग सेव कर लो और लाइनअप का वेट करना, अगर एक दो प्लेयर चेंज होता है तो मैं फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा, ठीक है। इस वीडियो के नीचे मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट पर लिंक आपको पिन कर दिया, आप क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में और भी इसी प्रकार इंफॉर्मेशन के साथ। शुक्रिया।